तो बच्चों, आज हम पढ़ेंगे present continuous tense. तो इसको हम कैसे पहचानेंगे? जब भी कित में रहा है, रहे हैं और रही है आता है तो हम वो सारे सेंटेंस present continuous tense के अंतर्गत बनाते हैं। आइए तो अब हम इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। अगर सब्जेक्ट आई है तो इसके साथ हमेशा एम का यूज करेंगे और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और प्लस आईएनजी एंड ऑब्जेक्ट। अगर सब्जेक्ट we, you, दे है तो हम हेल्पिंग वर्ब आर यूज करेंगे और फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म और आईएनजी और प्लस ऑब्जेक्ट यूज करेंगे। अगर सब्जेक्ट ही, सी, इट या फिर कोई सिंगुलर है तब हम हेल्पिंग वर्ब is का यूज करेंगे और वर्ब का first form plus ING plus object. तो अब हम इसके कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं। एग्जाम्पल है, वह सागर जा रहा है। तो वह के लिए इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ही। तो हम स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग ही के साथ कौन सी हेल्पिंग वर्ब यूज करेंगे? इज। और फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो यहां पर वर्ब क्या है? जाना। जाने को हम क्या यूज करेंगे? गो। लेकिन वर्ब के साथ फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाना है तो क्या हो गया? Going to Sagar. He is going to Sagar. वह सागर जा रहा है। He is going to Sagar. अब हम इसका नेगेटिव बना लेते हैं, वह सागर नहीं जा रहा है। इसमें क्या होगा? जब भी हम नेगेटिव बनाते हैं तब हम हेल्पिंग वर्ब के साथ नॉट का यूज करते हैं। जैसे यहां पर हो जाएगा he is, लेकिन इसके साथ क्या लगा देंगे? Not. He is not going to Sagar. वह सागर नहीं जा रहा है। He is not going to Sagar. क्या वह सागर जा रहा है? ये इसका इंटेरोगेटिव है। आइए अब हम इसका इंटेरोगेटिव देख लेते हैं। इंटेरोगेटिव क्या बनेगा? क्या वह सागर जा रहा है? तो इंटेरोगेटिव सेंटेंस में हम हेल्पिंग वर्ब को स्टार्टिंग में ले आते हैं, फर्स्ट पोजीशन पर ले आते हैं, तो क्या बन जाएगा? Is he going to Sagar. Is he going to Sagar. क्या वह सागर जा रहा है? अफर्मेटिव सेंटेंस क्या था? वह सागर जा रहा है, तो क्या हो जाएगा? He is going to Sagar. वह सागर नहीं जा रहा है तो हम हेल्पिंग वर्ब की बात नॉट यूज करेंगे, he is not going to Sagar. और इंटेरोगेटिव में क्या यूज होगा? हेल्पिंग वर्ब जो है वो स्टार्टिंग में आ जाएगी, is he going to Sagar. इसी तरीके से अब हम इसका interrogative negative, double interrogative, double interrogative negative भी बना सकते हैं।